हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए Valentine Special February 2022 की Love Tarot Reading. एंड देखिए, इस रीडिंग में मेरे पास खास हार्ट कन्फेशंस के कार्ड्स हैं और इन कार्ड्स में हम देखेंगे कि सीक्रेटली आपके partner आपके लिए क्या महसूस करते हैं या फिर क्या मन ही मन वो आपको कहना चाहते हैं और नहीं कहते हैं। And before I start the reading, wish you all a very very happy Valentine's Day. I wish all the happiness, all the joy for your relationship. And दूसरी बात, अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली Tarot Reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और देखिए, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी, शुरू करते हैं February 2022 की Love Tarot Reading. तो चलिए Sagittarius आप लोगों के लिए देखें कि February 2022 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये Valentine Special है, तो इस रीडिंग में हमारे पास थ्री पाइल्स की जगह पे फोर पाइल्स हैं। एंड फर्स्ट पाइल में हम देखेंगे कि February मंथ में आपकी क्या एनर्जीज होंगी। सेकेंड पाइल में हम देखेंगे कि आपके partner की क्या एनर्जीज रहेंगी। थर्ड पाइल में हम देखेंगे कि फाइनली February मंथ में क्या हो रहा है। एंड देखिए, फोर्थ पाइल को जैसे कि आप रीड कर पा रहे होंगे, इसमें हार्ट कन्फेशंस लिखा हुआ है। तो सीक्रेटली आपके partner आपके लिए इस relationship के लिए क्या महसूस करते हैं, इन्हीं एनर्जीज को हम फोर्थ पाइल में देखेंगे। तो चलिए Sagittarius आप लोगों के लिए देखें कि February मंथ में आपकी क्या एनर्जीज रहेंगी। तो देखिए, आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है टेन ऑफ पेंटिकल्स। और टेन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहीं कमिटमेंट की बात करता है, स्टेबिलिटी की बात करता है, लॉन्ग टर्म की बात करता है। तो या तो Sagittarius इन्हीं चीज़ों पे आप फोकस कर रहे हैं या फिर यही आप अपने relationship के लिए कुछ टाइम से या फिर February स्टार्टिंग में चाह रहे हैं। और देखिए, इन्हीं चीज़ों को लेकर यहाँ पर स्वीटनेस का कार्ड कहता है कि आप बहुत सब्र, बहुत पेशेंस रखते हुए दिख रहे हैं। इन नटशेल देखिए, अगेन आप कमिटमेंट चाह रहे हैं, लॉन्ग टर्म चाह रहे हैं, एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी चाह रहे हैं, लेकिन आप मन ही मन इन चीज़ों को लेके परेशान नहीं हो रहे हैं। जो भी इस relationship में हो रहा है, जो भी आपकी लाइफ में हो रहा है, कैसे आप उसको एंजॉय करें, उस पर ही आप ज़्यादा फोकस करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए, टेन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहीं फैमिली की भी बात करता है। तो कुछ Sagittarius के लिए हो सकता है कि आप अपनी फैमिली पे बहुत फोकस कर रहे हैं, प्रायोरिटाइज कर रहे हैं। कुछ Sagittarius के लिए हो सकता है कि आपकी या फिर आपके partner की फैमिली की इन्वॉल्वमेंट या फिर इंटरफेरेंस कुछ टाइम से फरवरी स्टार्टिंग में या फरवरी मंथ में रह रही है। और देखिए ये कार्ड कहीं सेलिब्रेशन और गेट टुगेदर की भी बात करता है, तो कुछ Sagittarius के लिए हो सकता है कि फरवरी मंथ में किसी लेवल पे किसी तरीके का एक सेलिब्रेशन, एक गेट टुगेदर भी है। और देखिए मिड फरवरी के लिए यहाँ पे eight of cups and yes के कार्ड्स हैं। एट ऑफ कप्स का कार्ड जिस चीज़ को आप छोड़ कर गए हैं आगे पीछे, उसी चीज़ के पास वापस आने की बात करता है। और देखिए यहाँ पे सब Sagittarius के लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर कर सकता है और आप ही बेहतर जान सकते हैं कि इसी लव लाइफ से रिलेटेड या फिर अदरवाइज़ भी किस चीज़ को छोड़ के पीछे आप आगे गए हैं। लेकिन ब्रॉडली स्पीकिंग देखिए ये कार्ड कहता है कि किसी भी तरीके का डिस्टेंस अगर इस रिलेशनशिप में आया, और यहाँ पर देखिए ये डिस्टेंस भी सबके लिए डिफ़र कर सकता है, कुछ लोगों के लिए फिजिकल लेवल पे हो सकता है, कुछ लोगों के लिए मेंटल इमोशनल लेवल पे हो सकता है। फिर से मैं कहूँगी कि जिस भी तरीके का डिस्टेंस आया उसको ख़त्म करना चाह रहे हैं, फिर से वही प्यार मोहब्बत आप इस रिलेशनशिप के लिए चाहते हुए दिख रहे हैं। और देखिए डीपर लेवल के लिए येस का कार्ड कहता है कि आप बहुत बहुत श्योर हैं कि ऐसा आप अपनी लव लाइफ के लिए, अपने लिए या फिर इस रिलेशनशिप के लिए चाहते हैं। इस चीज़ को लेकर आपके मन में बिल्कुल भी डाउट नहीं है, बिल्कुल भी अनसर्टेनिटी नहीं है। तो फिर से मैं कहूँगी कि फिर से वो प्यार मोहब्बत इस रिलेशनशिप में लाने पे भी हो सकता है आपका फोकस रहे और ऐसा ही आप चाहते हुए भी दिख रहे हैं। और देखिए एंड ऑफ फरवरी के लिए यहाँ पे विंड्स ऑफ चेंज का कार्ड किसी लेवल पे किसी तरीके के चेंजेस की बात करता है। और देखिए ये कार्ड कहीं पॉजिटिव चेंजेस की बात करता है क्योंकि इस कार्ड में लिखा हुआ है improvement breezes into your love situation. तो फिर से देखिए कुछ चेंजेस आपके पर्सनल फ्रंट में, आपकी एनर्जीज़ में या फिर किसी भी चीज़ को लेकर हो रहे हैं जो कि एक बेटर एनर्जीज़ लेकर आ रहे हैं। लेकिन देखिए सरफेस लेवल के लिए एम्प्रेस का कार्ड कहता है कि आप कोई चीज़ ओवरडू कर रहे हैं, क्योंकि एम्प्रेस लव, प्यार, मोहब्बत की बात करती है, लग्जरी कंफर्ट की बात करती है। तो हो सकता है कि अगेन इन्हीं चीज़ों को लेकर आप ओवरडू कर रहे हैं। और देखिए यहाँ पर भी थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफ़र कर सकता है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप अपने पार्टनर के लिए ओवर केयरिंग हो रहे हैं, ओवर लविंग हो रहे हैं, ओवर अपना प्यार मोहब्बत एक्सप्रेस कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि ये you know आप अपने सेल्फ के लिए कर रहे हैं, सेल्फ लव सेल्फ केयर पे बहुत फोकस कर रहे हैं। तो देखिए जो भी चीज़ Sagittarius आप ओवर कर रहे हैं उन्हीं में ही एक बैलेंस लाना कहीं फरवरी एंड में बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है।
तो ये थी Sagittarius February मंथ की आपकी एनर्जीज। एंड Sagittarius, अब देखते हैं कि फेब्रुअरी मंथ में आपके partner की क्या एनर्जीज रहेंगी। तो देखिए, आपके partner के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है टेन ऑफ कप्स रिवर्स, और टेन ऑफ कप्स के कार्ड को आप देख पा रहे हैं, ये कार्ड फैमिली की बात करता है और आपके लिए भी Sagittarius कहीं फरवरी स्टार्टिंग में फैमिली का कार्ड था। तो देखिए, ओवरऑल ही ये दोनों ही कार्ड्स कहते हैं कि फैमिली की इन्वॉल्वमेंट, फैमिली की इंटरफेरेंस किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से इस रिलेशनशिप में कुछ टाइम से या फिर फरवरी स्टार्टिंग में या फरवरी मंथ में रहती हुई दिख रही है। कुछ के लिए Sagittarius की फैमिली हो सकती है, कुछ के लिए Sagittarius के partner की फैमिली हो सकती है। और देखिए, कहीं टेन ऑफ कप्स का कार्ड हैप्पीनेस की बात करता है, जॉय की बात करता है, कहीं टुगेदरनेस की बात करता है, कंपेनियनशिप की बात करता है, कहीं एक कंप्लीशन की भी बात करता है। और आपके partner के लिए ये कार्ड रिवर्स है, तो इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड छोटे मोटे मसले रहते हुए दिख रहे हैं। कुछ Sagittarius के partner के लिए हो सकता है कि आपके साथ एक कंप्लीशन चाहते हैं, आपको अपनी लाइफ में फॉरएवर चाहते हैं और कहीं किसी लेवल पे ऐसा नहीं हो पा रहा या इसी से ही रिलेटेड कोई मसला है और इसी वजह से कहीं एक इनकम्प्लीट फीलिंग वो महसूस कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि एक हैप्पीनेस, एक जॉय आपके partner की लाइफ में है, लेकिन साथ ही साथ एक मिसिंग फीलिंग भी किसी चीज़ को लेकर रह रही है। और देखिए, इसके लिए सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन डेस्टिनी पॉइंट का कार्ड कहता है कि हो सकता है कि मन ही मन आपके partner किसी चीज़ को लेकर कोई डिसीजन करना चाह रहे हैं, कोई चॉइस लेना चाह रहे हैं और कहीं इतना आसान उनके लिए नहीं हो रहा है। कहीं वो हो सकता है टू माइंड्स में हैं, उनको नहीं समझ में आ रहा कि वो क्या डायरेक्शन अपने लिए चूज़ करें, वो क्या डिसीजन लें। और देखिए, कहीं मिड फरवरी के लिए यहाँ पे विक्ट्री का कार्ड किसी लेवल पे किसी चीज़ को लेकर एक सक्सेस रहने की बात करता है। और देखिए, आपकी एनर्जीज़ में हमने देखा था कि एट ऑफ कप्स के कार्ड में आप इस रिलेशनशिप में फिर से पहले जैसा प्यार, फिर से पहले जैसी मोहब्बत चाह रहे हैं। और हो सकता है कि आपकी यही एनर्जीज़ आपके partner के लिए बहुत एक you know success रह रहा है। कहीं उनको ऐसा लग रहा है कि उन्होंने आपको जीत लिया या फिर you know again किसी लेवल पे एक जीत, एक विक्ट्री, एक सक्सेस वो महसूस कर रहे हैं। और इसी वजह से या अदरवाइज़ भी पेज ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि वो ओवर इमोशनल हो रहे हैं, ओवर सेंटिमेंटल हो रहे हैं और इन द प्रोसेस हो सकता है कि काफ़ी या बहुत ज़्यादा इमेच्योर भी वो चीज़ों को लेकर हो रहे हैं, उनका चाइल्डिश सा बिहेवियर रह सकता है।
देखिए, कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि Sagittarius आपके पार्टनर अपनी इमोशंस, अपनी फीलिंग्स को कंटेन ही नहीं कर पा रहे हैं। और देखिए एंड फरवरी के लिए यहाँ पे सरेंडर एंड द डेविल के कार्ड्स कहते हैं कि बहुत ऑब्सेसिव, बहुत पॉजेसिव वो आपके लिए इस रिलेशनशिप के लिए रहते हुए दिख रहे हैं। देखिए सरेंडर के कार्ड में लिखा भी हुआ है, all of me loves all of you, embrace and envelop your soul with this love. तो फिर से देखिए वो पूरी तरीके से आपको समर्पण करना चाहते हैं या पूरी तरीके से you know again मैं कहूँगी कि अपने आप को आपको सौंपना चाहते हैं। एंड इन द प्रोसेस फिर से देखिए पॉजेसिव हो रहे हैं, ऑब्सेसिव हो रहे हैं और इसी वजह से अदरवाइज एक प्रेशर भी वो महसूस कर रहे हैं और थोड़े से डोमिनेटिंग, थोड़े से कंट्रोलिंग भी कहीं फरवरी मंथ में या फरवरी एंड में Sagittarius आपके पार्टनर रह सकते हैं। और देखिए इन एनर्जीज़ के पीछे उनका प्यार है, उनकी फीलिंग्स हैं, या मैं कह सकती हूँ कि बहुत ज़बरदस्त आपके लिए एक इमोशन है। उनको लिटरली ऐसा लग सकता है कि भाई वो इस प्यार के ग़ुलाम हो गए हैं, वो इस प्यार के अगेन मैं कहूँगी स्लेव हो गए हैं और कहीं वो बियॉन्ड द पॉइंट कुछ भी सोच ही नहीं पा रहे हैं। यानी कि इस रिलेशनशिप, इस लव लाइफ या फिर आपके अलावा किसी और चीज़ के बारे में सोच नहीं पा रहे हैं, किसी और चीज़ पे फोकस नहीं कर पा रहे हैं। तो ये थी Sagittarius फरवरी मंथ के लिए आपके पार्टनर की एनर्जीज। एंड Sagittarius अब देखते हैं कि फरवरी मंथ में फाइनली इस रिलेशनशिप में क्या हो रहा है। तो देखिए सबसे पहला कार्ड आप लोगों के लिए है न्यू चैप्टर, और ये कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके की नई बिगनिंग या फिर फ्रेश स्टार्ट इस रिलेशनशिप में फरवरी स्टार्टिंग में या फिर फरवरी मंथ में रहती हुई दिख रही है। और देखिए ये जनरल रीडिंग है तो ये फ्रेश स्टार्ट, ये नई बिगनिंग सबके लिए डिफर कर सकती है। कुछ Sagittarius के लिए हो सकता है कि एक फेज़ आपके रिलेशनशिप में एंड हो रहा है और नया फेज़ शुरू हो रहा है। और देखिए इस हिसाब से देखें तो हो सकता है कि कुछ लोगों के लिए शादी, एंगेजमेंट जैसी चीज़ें कहीं फरवरी स्टार्टिंग में या फरवरी मंथ में रह रही हैं। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि पीछे अगर आप दोनों के बीच में कुछ मसले चल रहे थे, कुछ इश्यूज चल रहे थे, जिसकी वजह से या अदरवाइज भी किसी भी लेवल पे एक डिस्टेंस आप दोनों के बीच में था। और देखिए ये भी अगेन सबके लिए डिफर कर सकता है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि फिजिकल लेवल पे एक दूरी इस रिलेशनशिप में आप दोनों के बीच में थी। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि मेंटल इमोशनल लेवल पे एक डिस्कनेक्ट था। तो जो भी या जिस भी तरीके का डिस्टेंस इस रिलेशनशिप में था वो कहीं एंड हो रहा है और एक नई बिगिनिंग इस रिलेशनशिप में रह रही है। और देखिए नई बिगिनिंग अगेन पॉजिटिव एनर्जीज या फिर पॉजिटिव चीज़ें लेकर आ रही है, कहीं एक रीयूनियन आप लोगों के लिए लेकर आ रही है। और देखिए इस कार्ड में लिखा हुआ है सेकेंड चांसेस। तो फिर से देखिए आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक इस रिलेशनशिप को फिर से एक चांस देना चाह रहे हैं। और देखिए आपके लिए यहाँ पे देखा भी था हमने Sagittarius कि आप फिर से वही प्यार मोहब्बत इस रिलेशनशिप के लिए चाह रहे हैं, यानी कि पहले जैसी प्यार मोहब्बत इस रिलेशनशिप के लिए चाह रहे हैं। और देखिए यहाँ पे नाइट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि सडनली ये चीज़ें रह सकती हैं, यानी कि हो सकता है कि आपने एक्सपेक्ट ही नहीं किया था कि इतनी जल्दी एक नई बिगनिंग, एक नया चैप्टर इस रिलेशनशिप में शुरू होगा। और देखिए जो भी हो, कहीं यहाँ पे नाइन ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि एक हैप्पीनेस, एक जॉय मिड फरवरी में या फिर फरवरी मंथ में इस रिलेशनशिप में रह रही है। और देखिए नाइन ऑफ कप्स का कार्ड विश कम ट्रू की भी बात करता है। तो कुछ Sagittarius या फिर उनके partner के लिए लिटरली you know ऐसी फीलिंग हो सकती है कि यही तो कितने टाइम से आप डिज़ायर कर रहे थे, यही तो आपकी विश थी जो आप अपनी लाइफ में मैनिफेस्ट करना चाह रहे थे और ये फरवरी मंथ में कहीं मैनिफेस्ट हो गई है। तो देखिए ओवरऑल फरवरी मंथ आप लोगों के लिए बहुत अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड देखिए एंड फरवरी के लिए भी यहाँ पे ल्यूमिनस का कार्ड हैप्पीनेस जॉय की बात करता है, एक ब्राइट रेडिएंट एनर्जीज की बात करता है। एंड देखिए सिक्स ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड गिव एंड टेक की बात करता है। तो एंड फरवरी में या फिर अगेन मैं कहूँगी कि फरवरी मंथ में काफ़ी एक you know giving and receiving वाली एनर्जीज आप दोनों के बीच में रह रही हैं, या मैं कह सकती हूँ कि किसी चीज़ को लेकर एक गिव एंड टेक रह रहा है। और देखिए ये भी सब के लिए डिफ़र कर सकता है, कुछ के लिए फीलिंग्स इमोशंस हो सकती हैं जो आप दोनों ही एक दूसरे से एक्सप्रेस कर रहे हैं, कुछ लोगों के लिए फाइनेंशियल मटेरियलिस्टिक चीज़ों से रिलेटेड एक गिव एंड टेक हो सकता है, यानी कि आप अपने partner को कोई गिफ्ट दे रहे हैं, आपके partner आपको कोई गिफ्ट दे रहे हैं। और देखिए ये जो दो तीन चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहीं नटशेल में देखिए एक गिविंग एंड रिसीविंग वाली एनर्जीज रह रही हैं। और देखिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है Sagittarius कि इन्हीं गिविंग एंड रिसीविंग वाली एनर्जीज़ में एक बैलेंस आप दोनों ही ज़रूर रखें। इस कार्ड को भी अगर आप देख पा रहे हैं तो इसमें तराजू है, तराजू कहीं बैलेंस की बात करता है। और देखिए रिलेशनशिप में इश्यूज, मसले तभी होते हैं जब हम अगेन मैं कहूँगी कि इस गिविंग एंड रिसीविंग वाली एनर्जीज़ में बैलेंस नहीं रख पाते हैं, क्योंकि जब हम ओवर अपने partner के साथ करते हैं, यानी कि हम ओवर गिविंग रहते हैं, तब कहीं सटल लेवल पे हमारी एक एक्सपेक्टेशन उनसे बन जाती है और कहीं वहाँ से वैसा रिस्पॉन्स नहीं मिलता तो हम हर्ट होते हैं। और अगर हमारे partner ओवर करते हैं तो देखिए उनकी एक्सपेक्टेशंस हमारे से बहुत ज़्यादा हो जाती हैं और कहीं हमारे ऊपर भी प्रेशर हो जाता है कि भाई हमने ये वापसी करनी ही करनी है। और जब इन्हीं एनर्जीज़ में हम एक बैलेंस रखते हैं तो रिलेशनशिप्स में बियॉन्ड द पॉइंट मसले नहीं होते हैं।
एंड ऐसे देखिए रिलेशनशिप्स काफ़ी दूर तक जाते हैं। तो नटशेल में बहुत अच्छी एनर्जीज फरवरी मंथ के लिए दिख रही हैं, लेकिन आपने थोड़ा सा ख्याल रखना है कि आप एक बैलेंस ज़रूर मेंटेन करें। तो ये था Sagittarius आप लोगों के लिए फरवरी 2022 की एनर्जीज। एंड Sagittarius अब देखते हैं कि आपके partner सीक्रेटली आपके लिए इस रिलेशनशिप के लिए क्या महसूस करते हैं। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं, your love uplifts me, I am unsure what I want. तो देखिए बहुत ही clearly your love uplifts me का कार्ड कहता है कि आपका प्यार, आपकी मोहब्बत आपके partner की लाइफ में एक हैप्पीनेस, एक जॉय लेकर आता है। वो जब भी भी लो फील कर रहे होते हैं, आपके बारे में सोचते हैं, तो उन्हीं लो एनर्जीज में से वो बाहर निकल जाते हैं और अगेन एक हैप्पीनेस, एक जॉय वो महसूस करते हैं। लेकिन साथ ही साथ देखिए I am unsure what I want का कार्ड कहता है कि किसी पर्टिकुलर चीज़ को लेकर या फिर इन जनरल भी चीज़ों को लेकर या फ्यूचर को लेकर वो बहुत श्योर नहीं है। और देखिए जनरल रीडिंग है तो यहाँ पे सब Sagittarius के partner के लिए डिफरेंट चीज़ हो सकती है जिसको लेकर Sagittarius आपके partner बहुत श्योर या फिर अनश्योर रहते हुए दिख रहे हैं। और देखिए ये आपका रिलेशनशिप है Sagittarius, तो आप ही बेहतर जान पाएंगे। टैरो और Astrology आपको ब्रॉडर लेवल पे एक आइडिया देते हैं, लेकिन देखिए ये कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि आपका प्यार आपके partner को कहीं अपलिफ्ट करता है, कहीं अगेन एक हैप्पीनेस, एक जॉय उनकी लाइफ में लेकर आता है। और देखिए टाइम टू से गुड बाय का कार्ड भी सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर कर सकता है, क्योंकि देखिए फरवरी मंथ की एनर्जीज बहुत अच्छी हैं। तो यहाँ पे ब्रॉडली स्पीकिंग मुझे दिखता है कि पास्ट को या फिर पुरानी चीज़ों को कहीं गुड बाय कह के आपके partner आपके साथ अगेन एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं, नए सिरे से चीज़ों को शुरू करना चाह रहे हैं। और देखिए न्यू चैप्टर एंड रीयूनियन के कार्ड में हमने देखा भी कि इस रिलेशनशिप में किसी लेवल पे किसी तरीके की एक नई बिगनिंग हो रही है। तो ये था Sagittarius आपके partner की सीक्रेट इंटेंशंस। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके।